कल फाइनल परिणाम आने हैं, कॉंग्रेस पार्टी किस तरह से देख रही है, पूरे परिणाओं के परिणाओं को लेकर और क्या इंथ्यूजियाजम पार्टी के अंदर है? देखिजी, कॉंग्रेस पार्टी is very, very confident that हमारे जितने भी विधायक और जितने भी हमने फील्ड किये हैं लोग, उन में से अधिकतर, अधिकतर, मजॉर्टी जीत कराएगी, और हम अवश्य सरकार बनाने जा रहे हैं, इसमें कोई दोर आये नहीं है, उसके मैं कारण भी आपक विकास के लिए उन्होंने जो कार्य किया हैं, वो लोगों के सामने हैं, लोगों ने इस election में भी पीछे जो बाइप election हुआ, उसमें भी लोगों ने उन्हीं कामों को देखे, उन्हीं विकासों को देखते हुए, कॉंग्रेस का साथ दिया, और लोग ये चाहते हैं कि कई न और में भी कॉंग्रेस को स्मर्थन मिलेगा जनता को स्मर्थन मिलेगा आप देखें युवीर्भद सिंग जी का चेहरा ही मुख्यत आगे रखा गया और लोगों ने उनके चेहरे को देखके उनके विकास के कारे को देखते हुई ही कॉंग्रेस का स्मर्थन किया दूसरी बात ये है कि OPS का मुद्दा महिलाओं को अर्थिक तौर्ट से मजबूत करने की बात युवाओं को रोजगार देने की बात कॉंग्रिस पार्टी ने की है और मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा मुद्दा था जिसको बार-बार बीजेपी के पास भी ये लोग जाते रहे पर इन्होंने इस बात को नजर अंदास किया जिन्होंने अपना जीवन का अधिक तर समय सरकारी करमचारी बनकर सेवाओं में दिया है वो भी चाहते थे कि हमारी डिटार्मेंट के बाद हमको पेंशन मिले पर अफसोस की बात है इन्होंने उसको महत्वना देते हुए अंततय हुए कॉंग्रेस के पास आए और हमने कहा कि हमार हम इसको मेनिफेस्टों में प्रायोर्टी पर रखेंगे जैसी हमारी सरकार बनेगी तो प्यस का मुद्दे के लिए हम जो भी संबब होगा उसको आरे को हम करने में सक्षम है और करके देंगे आप ट्रूओट जा केंपेंड रखवा एलेक्शन की बाद करें लगातार वीवर्द सिंग मॉडल की कॉंग्रेस आप लोग तमाम लोग बाते करते रहे हैं आप कहते भी हैं कि वीवर्द सिंग का नाम लेके चुनाओ लड़ा गया था इस नाते आपको क्या लगता है वीवर्द सिंग का परिवार जो कि इस इलेक्शन में भी जिनोंने एहम भूमिका ने बाई शिर्मती सोनिया गांधी जिने इसी बात को देखते वे इसी बात को मध्या नजर रखते वे मुझे पार्टी का अध्यक्ष बनाया और मैंने भी 68 के 68 हलकों में जाकर कॉंग्रिस पार्टी के लिए प्रचार किया है और उनको बल देने के लिए उनको मजबूती देने के लिए जो मेर से संभोवववा मैंने कारिय किया है तो इस बात को ध्यान में रखते वे आप भदर सिंग की लेगसी को उनके परिवार को नजर अंदाज नहीं कर सकते और मुझे लगता है कि ये आने वाले चुनाव में भी जितने भी हमारे कैंडिडेट्स जो जीत कर आएंगे उनका भी यही मानना है और अंत्ते ये बात हा हाई कमार्ड भी इन बातों को बड़ी गहराई से देखेगी सोचेगी और ये उन्होंने तै करना है कि किसको उन्होंने आगे लाना है और किस चेहरे को वो महत्तों देते हैं ये सब चीजे कंसेसी की जाएगी निरने होगा सब पार्टी की भी इसमें बैठके ये बात होगी या इसने कोई कॉंटरवर्सी होने कि समब आपना जिस तरह से कुछ लोग कह रहे हैं कि जो जीत के लोग विदायट बनके आएंगे उन मेंसे ही मुख्य मंत्री के चेहरे हो कि इस देश की बागडोर को उनके हाथों में सौंपा जाए तो ये कोई नई बात नहीं है अगर हाई कमांड ये फैसला करती है और हाई कमांड इस बात को महत्व देती है तो अवश्य मुझे लगता है कि वो इस निरने पर आएंगे और जितने भी हमारे विदायक दल है उ किसको समर्थन देते हैं किसका साथ देते हैं ये बहुत महत्वपूरण बात है जिसको शायद हाई कमांड भी नजर अंदाज नहीं कर सकती है जिस तरह से लिन मार्जन की बात की जारी है एक एजिट पोल के इस आप से देखा जाए तो क्या लगता होर्स ट्रेडिंग को ल और परदेशों की मुझे नहीं पता कि क्या हाला थे क्या परिस्तिती बनी और कैसे उन्होंने तोड मुरूड की सरकारे बनाई पर जहां तक हिमाचल परदेश की बात है आप सब जानते हिमाचल परदेश की लोग सच्चाई का साथ देने वाले इमानदारी का साथ देने व तो यहां कोई ऐसी पैसे से खरीदने की बात नहीं होगी हॉस ट्रेडिंग की बात नहीं होगी और मैं समझती हूं कि जो विधायक चुनकर आएंगे उनको बैठाकर उनसे जो अब्जर्वर आये हैं दिली के हाई कमांड ने बड़े बड़े लोगों को यहां पर चाहे वो पहुंचाया जाएगा और अंतते हाई कमांड ही इसका फैसला लेगी कि किसको इस प्रिदेश की बागडोर को संभाला जाए अभी ऐसा कोई ने देश नहीं है ऐसा हमारे को कोई गाइडलेन नहीं आई कोई किसी दीडर ने हमको ऐसा नहीं कहा है देखते हैं कल क्या पर इस वाइ नोट देविल क्लोजली वाच की वाट इस हापनिंग और देविल दू इंपॉर्टंस तो पीपल हुआ इलेक्टेड और उनका क्या व्यूपॉइंट है और क्या वो चाते हैं क्या प्रिदेश की जंता चाती है उसको महत्व दिया जाए जाए बीजेपी का आरोप है और सिर्पॉलिजिस्ट भी महन रहे हैं कि जो कॉंग्रेस पार्टी चुनाओ परिनाम आने से पहले मुख्यमंत्रिपाद को लेकर दो धड़ों में बंटती दिख रही है इसका फाइदा बीजेपी उठाएगी ऐसा हम होने नहीं देंगे कोई धड़ा नहीं होगा कोई बात को देखा जाएगा कि मिजॉरिटी ओफ एम एलेक्ट होकर आएंगे उनका क्या कहना है उनका क्या मानना है और उनकी बात को सुनते वे उसको इंपॉर्टन्स देते वे फिर हाई कमांड क्या डिसाइड करती है